अस्सलाम वालेकुम, welcome to FAAA Lifestyle। तो मैं आज आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ Fried Chicken Pulao recipe, जो कि बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और आप इसे अपनी दावतों में बना सकते हैं। ये Fried Chicken Pulao बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। तो चलिए आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चिकन लिया है मैंने डेढ़ किलो और इसको बड़े पीसेस में कटिंग करवा ली थी। पानी डालेंगे इसमें एक लीटर। इसमें नमक डालेंगे दो चाय के चम्मच और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे एक खाने का चम्मच। मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से और इसे हाई फ्लेम पे पकने देंगे छः से सात मिनट के लिए। हमें इसे फिफ्टी परसेंट तक कुक करना है। चिकन को एक साइड पे निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे और यखनी को स्ट्रेन कर लेंगे। दूसरी साइड पे नमक लेंगे एक चाय का चम्मच, गरम मसाला पाउडर डालेंगे एक खाने का चम्मच, सुरख मिर्च पाउडर डालेंगे एक चाय का चम्मच, ज़ीरा पाउडर एक चाय का चम्मच, काली मिर्च पाउडर डालेंगे आधी चाय का चम्मच, हल्दी पाउडर आधी चाय का चम्मच और कॉर्नफ्लोर डालेंगे तीन खाने के चम्मच, रेड फूड कलर डालेंगे एक चुटकी, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे एक खाने का चम्मच, फ्रेश लेमन जूस डालेंगे एक खाने का चम्मच और दो खाने के चम्मच इसमें पानी डालेंगे और थिक सा पेस्ट बना लेंगे जो कि चिकन के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से स्टे कर जाए। इस पेस्ट में पानी ज़्यादा नहीं डालना, अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो रनी हो जाएगी और चिकन के ऊपर इसकी कोटिंग बहुत अच्छे तरीके से नहीं ठहरेगी। तो देखें कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। अब इसे अप्लाई कर लेते हैं चिकन के ऊपर जिसे हमने अच्छे तरीके से ठंडा कर लिया था और बहुत अच्छे तरीके से पूरे चिकन के ऊपर अच्छे तरीके से इसे हमें रब कर देना है। और इस चिकन को हम Marinate करेंगे पंद्रह मिनट के लिए। इतने टाइम में ये सारा मसाला इसमें चिकन में बहुत अच्छे तरीके से जज्ब हो चुका है। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तमाम चिकन को हमें प्री हीटेड ऑयल में इस तरीके से ड्रॉप कर देना है और उलट पलट करते हुए हमें इस तरीके से इसे फ्राई कर लेना है। याद रहे कि ये चिकन फिफ्टी परसेंट पहले ही कुक हो चुका है। अब इस चिकन को हमें फ्राई करने के लिए सात से आठ मिनट लगेंगे। हमें इस स्टेज पे चिकन को हंड्रेड परसेंट फ्राई कर लेना है। सारे चिकन को निकाल के हमें एक स्ट्रेनर में रख देना है। दूसरी साइड पे एक पतीले में आधा कप ऑयल का लेंगे। इसमें खड़े गरम मसाले डाल लेते हैं। दालचीनी की एक स्टिक, दो बादियान के फूल और एक चाय का चम्मच ज़ीरा डालेंगे और इसे सौते करेंगे फाइव से सिक्स सेकंड्स के लिए। अब इसमें साबुत काली मिर्च डालेंगे एक चाय का चम्मच, एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे और इसे भी हमें तब तक कुक करना है जब तक इसके ऊपर लाइट गोल्डन सा कलर आ जाए। हमें प्याज़ों को डार्क कलर नहीं देना। अब इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट एक चाय का चम्मच और इसे भी अच्छे तरीके से कुक कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन भी दूर हो जाए। अब इसमें डालेंगे सब्ज़ मिर्चें पाँच से छः अदद जो मैंने चॉप कर ली थी। आप सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट भी डाल सकते हैं।
अब इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर जिनको मैंने चॉप कर लिया था फाइनली। और इस मसाले को हमें तब तक कुक करना है जब तक कि ये टमाटर जो हैं वो अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर एक चाय का चम्मच, पिसा हुआ गरम मसाला एक खाने का चम्मच, ज़ीरा पाउडर एक चाय का चम्मच और एक इसमें हम डाल देंगे चिकन क्यूब। और अगेन हमें इसे अच्छे तरीके से कुक कर लेना है। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे और तमाम मसाले को अच्छे तरीके से हमें भून लेना है। ऑयल सेपरेट हो चुका है, अब इसमें हम दही डालेंगे, फेंटा हुआ आधा कप। अब दही डाल के भी हमें मसाले को अच्छे तरीके से कुक कर लेना है। हमें दोबारा से मसाले को उस वक्त तक कुक करना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट हो जाए। अब हमें इसमें दो से तीन लेमन को स्लाइस करके डाल देना है। चार से पाँच सब्ज़ मिर्चें डालेंगे, धनिया डालेंगे और अब इसे मज़ीद दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से कुक कर लेंगे। अब मसाला जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से रेडी है। अब इसमें यखनी डालेंगे। मैंने तीन कप basmati rice लिए हैं। अब इसमें मैं छः कप यखनी डालूँगी। नमक हम पहले ही यखनी में डाल चुके हैं, फिर भी आप इस स्टेज पे नमक चेक कर सकते हैं। बॉयल आने पे इसमें हम चावल डाल देंगे, जो कि तीन कप सेवन फिफ्टी ग्राम बनते हैं। और चावलों को हमें पानी ड्राई होने तक कुक कर लेना है। पानी की मिकदार जो है वो आप अपने चावलों के हिसाब से रख सकते हैं। मुझे इन चावलों में हाफ़ हाफ़ रेशो से ही पानी डालना था। अब चावल दम के लिए रेडी हैं। इसके ऊपर चिकन जो है वो इस तरीके से रख देंगे ताकि चिकन का सारा फ्लेवर जो है वो चावलों में आ जाए। कवर करेंगे और पंद्रह मिनट का दम दे देंगे। चिकन को अब एक साइड पे रखेंगे और तमाम चावलों को इस तरीके से हमें डिश आउट कर लेना है। अब हमें तमाम चिकन के पीसेस को भी इन चावलों के ऊपर इस तरीके से हमें डिश आउट कर लेना है। अब इसे गार्निश करेंगे सब्ज़ धनिए के साथ। ये Fried Chicken Pulao जो है दावतों के लिए परफेक्ट रेसिपी है। आप इसे सर्व करें रायते के साथ, कचूमर सैलड के साथ। ये चिकन बहुत ही ज़्यादा टेंडर और मज़े का बनता है और इसके चावल भी यखनी निकालने की वजह से बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं। तो आप भी बनाएं, इंजॉय करें। Thank you so much, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।